नमस्कार दोस्तों, online exam warriors के यूट्यूब चैनल पर आप सभी दोस्तों का स्वागत है। दोस्तों, LUCENT OBJECTIVE का इस सीरीज में आज दूसरा पार्ट है, जिसमें फर्स्ट पार्ट में आपको तिरासी क्वेश्चन कराए थे। जो चैप्टर था modern history शुरू किए थे। modern history में ब्रिटिश सत्ता का विस्तार, जिसमें बंगाल, मैसूर, पंजाब आदि के संदर्भ में था। यह एमसीक्यू टेस्ट है, जिसमें आपको चैप्टर बाय चैप्टर कराया जा रहा है। हिस्ट्री शुरू किए हैं तो modern history खत्म होने के बाद आपको मध्यकालीन और उसके बाद प्राचीन इतिहास भी करेंगे। तो दोस्तों, हमारे वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा, आपको बेनिफिट जरूर मिलेगा। और उन स्टूडेंटों के लिए जिन्होंने दरोगा में मेंस में एग्जाम देने वाले हैं, उनके लिए काफ़ी उपयोगी होंगे। तो दोस्तों, आज सेकेंड क्लास है, जिसमें आपको चौरासी नंबर क्वेश्चन से आपको जो बचा हुआ इस चैप्टर का है वो पूरा कर देंगे आज। फिर कल से अगला चैप्टर शुरू हो जाएगा। तो ज़्यादा बात नहीं करेंगे दोस्तों। अगर हमारे यूट्यूब चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि हमारी अगली वीडियो आपको तुरंत मिल जाए। तो दोस्तों, देखते हैं आज का क्वेश्चन क्या है। हाँ दोस्तों, अगर आपको आंसर मालूम हो तो कमेंट में जाकर कमेंट जरूर कीजिएगा और कितना मार्क्स ला रहे हैं वो लास्ट में जा कर के आप ज़रूर बताइएगा और सही सही बताइएगा कितना मार्क्स आ रहा है। तो चलिए क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, तो चौरासी नंबर क्वेश्चन है आज का कि किस मुगल बादशाह का मूल नाम रोशन अख्तर था। तो चौरासी का आंसर जो आपका हो जाएगा option number A, Muhammad Shah Rangila. Mohammad Shah Rangila बादशाह का नाम रोशन अख्तर था। पचासी नंबर क्वेश्चन है कि अवध, हैदराबाद, भरतपुर, रुहेलखंड एवं फर्रुखाबाद किस मुगल शासक के समय में स्वतंत्र हुए। तो इसका आंसर हो जाएगा option number B, Muhammad Shah Rangila बादशाह के काल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत पर आक्रमण करने किस ईरानी शासक को ईरान का नेपोलियन कहा जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा option number C, Nadir Shah को। ईरान का नेपोलियन भी कहा जाता था नादिर शाह को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है सतासी नंबर क्वेश्चन है कि अहमद शाह अब्दाली के प्रथम आक्रमण के समय मुगल सम्राट कौन था। तो इसका आपका आंसर हो जाएगा option number A, Muhammad Shah Rangila. Next question है, अहमद शाह अब्दाली ने भारत पर कुल सात बार आक्रमण किए, जिनमें सर्वाधिक तीन बार आक्रमण किस मुगल शासक के समय में हुआ। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका option number D, Shah Alam द्वितीय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मुगल शासक का वास्तविक नाम अली गौहर था। तो इसका आंसर हो जाएगा option number D, Shah Alam द्वितीय का नाम अली गौहर भी था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा मुगल बादशाह विषम परिस्थितियों के कारण विशेष मीर बख्शी नजीबुद्दौला के भय के कारण बारह वर्ष दिल्ली से दूर निर्वासित के रूप में जीवन बिताया, फिर मराठों की सहायता से दिल्ली की राजगद्दी पर पुनः स्थापित हुआ। तो इस नब्बे का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, शाह आलम द्वितीय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन मुगल बादशाह एक बड़ा शायर भी था जिसके द्वारा अपने आखिरी समय में कहा गया यह शेर विख्यात है, कितना है बदनसीब जफर के दफन के लिए दो गज जमीन भी न मिली कुएं यार में। तो इसका आंसर हो जाएगा, तो आखिर समय में कहा गया विख्यात शेर था, तो इसका आपका इक्यानवे का जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी आपका आंसर होगा, बहादुर शाह द्वितीय। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अंग्रेजों का पेंशनर बनने वाला प्रथम मुगल बादशाह कौन था? तो बिरानवे का आंसर होगा option number A Shah Alam द्वितीय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको सूची वन को सूची दो से मिलाना है, राज्य और उनके संस्थापक हैं। तो चलिए मिलाते हैं तिरानवे नंबर का। तो तिरानवे का आपका आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो इसमें बंगाल 1713 मुर्शिद कुली जाफर खां, फर्रुखाबाद 1714 मुहम्मद खां बंगश, कर्नाटक 1720 में सादत उल्लाह खां और अवध 1722 में जिसे का संस्थापक था मीर मोहम्मद अमीन सादत खां, जिसे बुरहान उल मुल्क भी कहते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, यह भी सूची एक को सूची दो से मिलाना है जिसमें राज्य है और उनके संस्थापक हैं। हैदराबाद 1724 मीर कमरुद्दीन चिनखिलीज खां, जिसे निजामुल मुल्क कहते थे। रुहेलखंड 1727 अली मोहम्मद खां, भरतपुर 1740 बदन सिंह और मैसूर 1761 में जिसे हैदर अली उनके संस्थापक थे। तो इसका चौरानवे का जो आपका आंसर हो जाएगा option number A. Next question है, किस राज्य के शासक नवाब वजीर कहलाते थे? तो आपका पंचानवे का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए अवध के नवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने ग्रामीण जाटों को एक सैनिक शक्ति के रूप में संगठित किया? तो छियानवे का आंसर ऑप्शन नंबर सी आपका चूड़ामन, जिसे चूड़ामणि के नाम से भी जाना जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे जाटों का अफलातून, प्लेटो ऑफ जाट्स एवं जाटों का आदरणीय विद्वान व्यक्ति द जाट ऑफ यूजलेस कहा जाता है? तो संतानवे का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, जिसे सूरजमल, जिसे जाटों का विद्वान व्यक्ति या जाटों का अफलातून भी कहा जाता था, किसे? सूरजमल को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुर्शिद कुली जाफर खां को बंगाल 1717 ईस्वी में उड़ीसा 1719 ईस्वी की सूबेदारी किस मुगल बादशाह ने से मिली? तो अंठानवे का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी फर्रुख शेर से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसने मुर्शिदाबाद की स्थापना की तथा उसे ढाका के स्थान पर बंगाल की राजधानी बनाया? तो निन्यानवे का आंसर हो जाएगा आपका निन्यानवे का ए आंसर होगा मुर्शिद कुली जाफर खां। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बंगाल के शासक मुर्शिद कुली जाफर खां एवं ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच विवाद का सर्वप्रथम कारण क्या था? तो सौ नंबर का answer option number A, Mughal बादशाह फर्रुख सियर द्वारा 1717 में जारी फरमान की मुर्शिद अली जाफर खां एवं ब्रिटिश कंपनी का अलग अलग व्याख्या था, दोनों का सोच अलग अलग था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मुगल बादशाह ने 1733 ईस्वी में बिहार की सूबेदारी बंगाल के नवाब शुजाउद्दीन को प्रदान की? तो 101 का आंसर हो जाएगा option number C, Muhammad Shah Rangila Badshah. Bengal के किस नवाब ने यूरोपीय लोगों की तुलना मधुमक्खी के छत्ते से की, जिसे यदि न छेड़ा जाए तो शायद शहद देगी, पर यदि छत्ते के साथ छेड़ छेड़ छेड़छाड़ की गई तो मधुमक्खियां काट काट कर प्राण ले सकती हैं। तो 102 का आंसर हो जाएगा आपका option number A, Alivardi Khan ने कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंग्रेजों द्वारा कलकत्ता फ्रांसीसियों द्वारा चंद्रनगर किलेबंदी सुदृढ़ करने का विरोध करते बंगाल के किस नवाब ने कहा, तुम व्यापारी हो, तुम्हें किले का क्या करना है, मेरे संरक्षण में रहते हुए तुम्हें शत्रुओं का कोई भय नहीं है। तो 103 का जो आपका आंसर हो जाएगा option number C, Alivardi Khan. Next question है, बंगाल का वह नवाब कौन था जो जानता था कि वह अंग्रेजों को बंगाल की भूमि से निकाल बाहर कर सकता है, किंतु ऐसे स्थिति में उसके ही शब्दों में समुद्र में आग लगा दी जाएगी। तो 104 का आपका आंसर हो जाएगा option number A, Alivardi Khan. Next question है, बंगाल के किस नवाब ने अपने उत्तराधिकारी को यह सलाह दी कि तीनों अंग्रेजों फ्रांसीसी, डच को एक साथ निबल करने का विचार मत करना, इन तीनों ने अंग्रेज सबसे सशक्त हैं, पहले उसका अंत करना और अन्य तुम को विशेष कष्ट नहीं देंगे। तो 105 का answer option number A, Alivardi Khan. Next question है, बंगाल के नवाब अलीवर्दी खां का उत्तराधिकारी कौन था? तो 106 का answer option number A, Sirajuddaula है। बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला तथा ब्रिटिश कंपनी के बीच विवाद के कारण थे। तो दोनों के बीच विवाद का क्या कारण था? तो 107 का आपका आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पहला एक दो तीन तीनों जिसमें है। तो एक में है अंग्रेजों द्वारा कलकत्ते की किलेबंदी, दो में है अंग्रेजों द्वारा दस्तक फ्री पास का दुरुपयोग, तीन में है भगोड़े कृष्ण वल्लभ को कलकत्ता में अंग्रेजों द्वारा शरण देना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुमेलित करना है, घटना है और उसका तिथि दिया गया है, डेट दिया गया है कि किस तिथि में उस घटना हुआ था।
तो चलिए मिलाते हैं 108 नंबर, जिसका आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। कलकत्ता का नवाब सिराजुद्दौला का अधिकार 15 से 20 जून सत्रह सौ छप्पन सही है। काल कोठरी की त्रासदी 20 जून सत्रह सौ छप्पन, ये भी सही है। अलीनगर की संधि 9 फरवरी सत्रह सौ सत्तावन, ये भी सही है। प्लासी का युद्ध 23 जून सत्रह सौ सत्तावन, ये भी बिल्कुल सही है। तो इसका आंसर हो जाएगा option number A. Next question है, बंगाल के नवाब मीर जाफर ने कठपुतली मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय से क्लाइव को साबत जंग युद्धों में अनुप्रभा अनुभव प्राप्त की उपाधि एवं कुछ क्षेत्रों की जमींदारी दिलाई। क्लाइव की जागीर कहलाने वाले उस क्षेत्र की पहचान करें। तो 109 का आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जिसे 24 परगान कहते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बंगाल के नवाब मीर कासिम ने मुर्शिदाबाद के स्थान पर मुंगेर को राजधानी बनाया, क्यों बनाया? तो 110 का आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, वह मुर्शिदाबाद के षड्यंत्रमय वातावरण तथा कलकत्ता से दूर रहना चाहता था ताकि अंग्रेजों का हस्तक्षेप न हो। तो इसका आंसर हो गया option number A. Next question है, बंगाल के किस नवाब ने ब्रिटिश कंपनी के गवर्नर को लिखा, आपके भद्र पुरुष इस प्रकार व्यवहार करते हैं, वे समस्त देश में गड़बड़ी फैलाते हैं, लोगों को लूटते हैं तथा मेरे अधिकारियों का अनादर करते हैं तथा उन्हें शारीरिक यातना देते हैं। तो इसका आंसर जो होगा एक सौ ग्यारह का आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, मीर कासिम। अगला क्वेश्चन है 112 नंबर क्वेश्चन है, बंगाल के किस नवाब ने दो वर्षों के लिए सभी व्यापारियों के लिए समस्त व्यापारियों करों चुंगियों खत्म कर एक बड़ा असाधारण कदम उठाया था? तो यह कौन सा कदम उठाया था, किस नवाब ने? तो 112 का आंसर हो जाएगा option number C, Mir Qasim. Next question है, क्लाइव एवं मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय के बीच इलाहाबाद की प्रथम संधि 12 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ के संदर्भ में इन कथनों पर विचार कीजिए। तो कथन पर विचार कीजिए। एक सौ आपका कितना नंबर क्वेश्चन है, 113 नंबर क्वेश्चन। 113 नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, एक दो तीन। एक में है शाह आलम द्वितीय को कड़ा व इलाहाबाद के जिले दिए गए। दो में है कंपनियों को 26 लाख रुपये सालाना के बदले बंगाल, बिहार, उड़ीसा की दीवानी अस्थायी रूप मिली। तीन में है हैदराबाद के उत्तर के जिलों उत्तरी सरकार को अंग्रेजी में जागीर के रूप में मान्यता दी गई। तो इसका आंसर हो गया ऑप्शन नंबर डी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, इलाहाबाद की द्वितीय संधि 16 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ किन किन के बीच हुई? तो यह इलाहाबाद की द्वितीय संधि किस किस के बीच हुआ? 114 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, शुजाउद्दौला और क्लाइव के बीच इलाहाबाद का दूसरा संधि 16 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ में हुआ। कर्नल क्लाइव का गद्दा या सियार की संज्ञा किसने दी गई थी? तो कर्नल क्लाइव का गद्दा या सियार का संज्ञा जो दिया गया था 115 का आंसर बी हो जाएगा, मीर जाफर के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कलकत्ता की सुप्रीम कोर्ट के एक न्यायाधीश ने बंगाल के किस नवाब को भूसे से भरे एक बैताल यानी फैंटम के रूप में उल्लेखित किया है? तो यह न्यायाधीश ने बंगाल के किस नवाब को किया है? तो 116 का आंसर हो जाएगा option number D, Mubarakuddaula. Next question है, कर्नल मालसन ने कहा, कंपनी के अधिकारियों का अब एक ही उद्देश्य है, जितना लूट सके लूटो। यह यह कि वह सोने की एक ऐसी थाली है जिसमें जब भी चाहो हाथ डालो, इसमें वह किसके लिए युक्त प्रयुक्त किया गया है? तो 117 का जो आंसर होगा option number B, Mir Jafar. Next question है, 118 नंबर क्वेश्चन है, किसके फ्रांसीसी विशेषज्ञों की मदद से डिंडीगुल में एक आधुनिक शस्त्रागार स्थापित किया? तो 118 का जो आंसर होगा option number B, Hyder Ali. Dindigul में एक आधुनिक शस्त्रागार का स्थापित किया हैदर अली के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 119 नंबर, किसने घोषणा कर रखी कि वह अंग्रेजों को पहले आकाट से निकाल बाहर करेगा और अंततः भारत से भी? तो यह इसका आंसर हो जाएगा option number C, Hyder Ali. Next question है, सुमेलित करना है, युद्ध है और उसका संधि किस युद्ध में किस संधि के द्वारा समाप्त किया गया? तो 120 का आपका आंसर जो हो जाएगा आपका ए, एक का ए, दो का दो, तीन का तीन। प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ सड़सठ से सत्रह सौ उनहत्तर मद्रास के संधि। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ अस्सी से सत्रह सौ चौरासी मंगौल के संधि। तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ नब्बे बिरानवे श्रीरंगपट्टनम की संधि। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध में हैदर अली की मृत्यु हो गई थी, जिसके बाद अगला शासक उसके पुत्र टीपू सुल्तान बने थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यह भी सूची एक सौ सूची दो से मिलाना है, यह युद्ध है और अंग्रेजी सेना का नेतृत्व उस युद्ध में किसने किया था? तो 121 का आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, एक का एक, दो का दो, तीन का तीन, चार का चार। प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध, अंग्रेजी सेना का नेतृत्व जनरल स्मिथ, द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध जनरल आयरकुट, तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध जनरल मेडोज और चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध जनरल स्टुअर्ट। इसका आंसर हो गया option number A. Next question है 122 नंबर क्वेश्चन है, हैदर अली की मृत्यु सत्रह सौ बेरासी ईस्वी में किस युद्ध के दौरान हुई? तो हैदर अली की जो मृत्यु हुआ था 122 का आंसर हो गया ऑप्शन नंबर बी, द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध में। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध को बंद करने के लिए टीपू सुल्तान तथा अंग्रेजों के मध्य मंगलौर की संधि सत्रह सौ चौरासी में हुई। संधि पर अंग्रेजों के ओर से हस्ताक्षर करने वाला मद्रास के गवर्नर का नाम क्या था? तो कौन सा गवर्नर हस्ताक्षर किए थे? तो 123 का आपका आंसर हो गया option number C, Lord Macquarie ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है 124 नंबर क्वेश्चन है, द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध के समय गवर्नर जनरल कौन था? 124 का answer option A Warren Hasting. Next question है, टीपू सुल्तान तथा कर्नावालिस के बीच सत्रह सौ बिरानवे ईस्वी में श्रीरंगपट्टनम की संधि हुई। इसके तहत तो इसका आंसर जो हो गया इसमें दिया गया है, तो आपको तीनों कौन कौन सा सही है, तो आपको 125 का आंसर हो गया ऑप्शन नंबर सी, एक दो चार। एक में है टीपू को अपना आधा राज अंग्रेजों को देना पड़ा, दो में है टीपू को तीन करोड़ रुपया युद्ध क्षति के रूप में देना पड़ा और चार में है अपने दोनों बेटों को बंधक स्वरूप अंग्रेजों के पास रखना स्वीकार करना पड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है 126 नंबर क्वेश्चन, टीपू सुल्तान ने अंग्रेजों को निष्कासित करने के लिए निम्न में से किन देशों के साथ संपर्क स्थापित किए? तो किस देश के किस किन किन देशों के साथ संपर्क स्थापित किए? तो 126 का आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, एक दो तीन चार एवं पाँच, इनमें से सभी। फ्रांस के साथ, अरब के साथ, अफगानिस्तान के साथ, मॉरिशस के साथ और तुर्की के साथ। नेक्स्ट।